बच्चों नमस्कार। बच्चों आज हम कक्षा चौथी के पर्यावरण अध्ययन के अंतर्गत पाठ 20 तरह तरह के घर के बारे में जानेंगे। बच्चों आपने कई तरह के घर देखे होंगे, अपने आसपास अलग-अलग तरह के घर देखे होंगे, जैसे कि मिट्टी का घर, सीमेंट का घर, लकड़ी का घर, या फिर आपने दो मंजिला घर भी देखा होगा, या हो सकता है दो मंजिला से ज़्यादा भी आपने देखा होगा। तो कौन-कौन से किस-किस तरह के घर रहते हैं, आज हम उनके बारे में जानेंगे। तो बच्चों पहले हम देखते हैं कि लकड़ी का घर जो है वो किन जगहों पर होता है और ये किस तरीके से होता है। इस तरह के घर उन इलाकों में बनाए जाते हैं जहां बहुत अधिक बारिश होती है और ज़मीन पर काफ़ी पानी व कीचड़ भर जाता है। ये घर 10 से 12 फीट की ऊंचाई पर बांस के मजबूत खंभों पर बनाए जाते हैं, जैसे आप ये चित्र भी देख रहे हैं। बांस अधिक समय तक पानी में रहने पर भी सड़ता गलता नहीं है और ये घर अंदर से भी लकड़ी से बने होते हैं। तो बच्चों इस तरह के घर जो हैं यानी लकड़ी के घर कहाँ-कहाँ हमें मिल सकते हैं। तो जैसे आप ये भारत का नक्शा देख रहे हैं तो हमारे देश में असम एवं मेघालय में इस तरह के घर बनाए जाते हैं, क्योंकि यहाँ साल भर बहुत बारिश होती है और यहाँ घने जंगल पाए जाते हैं। बच्चों अब हम दूसरे प्रकार के घर की बात करेंगे, यानी घर के ऊपर घर। आपने अपने घर के आसपास एक मंजिल मकान या दो मंजिल या दो से अधिक मंजिल वाले मकान देखे होंगे। तो बच्चों जैसे कुछ शहर ऐसे हैं, दिल्ली, मुंबई आदि में 15 से 20 मंजिल की इमारतें बनाई जाती हैं, जिनमें 4 से 5 परिवार अलग-अलग फ्लैट्स यानी घर में रहते हैं। और इस तरह के मकान या मंजिलें क्यों बनाई जाती हैं? क्योंकि इन शहरों में जगह सीमित रहती है और बहुत लोगों को रहना होता है, इसलिए इस तरह के घर में इस तरह की इमारतें बनाई जाती हैं। अब बच्चों सोचिए कि क्या बड़ा एक पाइप भी किसी के रहने की जगह हो सकती है? हाँ बिल्कुल। तो बड़े शहरों जैसे दिल्ली, मुंबई या कोलकाता में कुछ लोगों के अपने घर नहीं होते हैं, तो वे इस तरह के पाइप को अपना घर बना लेते हैं और फिर इसी में वो रहते हैं और सोते भी हैं।
बच्चों, आपको जानकर आश्चर्य होगा कि बर्फ का घर भी हो सकता है क्या? सोच के देखिए तो ऐसी जगह जहाँ चारों ओर बर्फ ही बर्फ है, वहाँ न तो मिट्टी है, न पत्थर और न ही ईंट। तो क्या ऐसी जगह में भी घर हो सकता है? बिल्कुल बच्चों, ऐसी जगह पर भी जो है घर होता है और वो घर बर्फ की सिल्लियों से बनाए जाते हैं और इन घरों को इग्लू कहते हैं। इस घर की दीवारें अंदर से छूने पर ठंडी लगती हैं, पर बाहर गिरती बर्फ और ठंडी हवा को अंदर नहीं आने देती है। आप जैसे ये चित्र में भी आप देख रहे हो, ये बर्फ के घर हैं। इनके अंदर जो है आग जलाई जाती है, जिससे घर जो है वो गर्म रहता है। इतना गर्म कि बच्चे जो है घरों के बिस्तर पर बगैर गर्म कपड़ों के सोते हैं। अब सोच के देखिए कि क्या आपके यहाँ इस तरह के यानी बर्फ के घर बनाए जा सकते हैं? यदि नहीं तो क्यों? तो बच्चों, आज के इस पाठ में हमने क्या-क्या सीखा? विभिन्न प्रकार के घरों के बारे में जाना, जैसे बहुमंजिली इमारतें, लकड़ी के घर और बर्फ के घर। बच्चों, तो आज हमने अपने पाठ में बहुत कुछ सीखा, तो अब अभ्यास कार्य करेंगे। इसके उत्तर क्या-क्या होंगे आप भी बताइएगा। जैसे पहला है, असम एवं मेघालय राज्यों में खालिस्तान के घर बनाए जाते हैं। ये आपको पता ही होगा, है ना? तो इसका उत्तर क्या है? लकड़ी के घर। दूसरा है, मुंबई दिल्ली जैसे बड़े शहरों में सीमित जगह होने के कारण खालिस्तान इमारतें बनाई जाती हैं। इसका भी उत्तर आपके पास होगा, है ना? इसका उत्तर है बहुमंजिली इमारतें बनाई जाती हैं। तीसरा है, बर्फ के घर को खालिस्तान कहते हैं। तो इसका भी उत्तर आपके पास होगा। तो इसका उत्तर क्या है? इग्लू। बर्फ के घर को इग्लू कहते हैं। अब हम गृह कार्य करेंगे बच्चों। आप अपने किसी साथी या भाई या बहन के साथ ऐसी जगह जाओ जहां कोई मकान या भवन या दुकान बन रहा हो। वहां काम कर रहे लोगों से बातें करो और इन प्रश्नों के उत्तर पता करके लिखो कि जहां पर आप गए हैं वहां पर क्या बन रहा है और यहाँ कितने लोग काम कर रहे हैं और फिर वे क्या-क्या काम कर रहे हैं, यहाँ कितनी महिलाएं और कितने पुरुष हैं, क्या यहाँ बच्चे भी काम कर रहे हैं और फिर मकान या भवन या दुकान बनाने के लिए किन-किन चीज़ों का उपयोग हो रहा है। तो इन सब के उत्तर आप अपनी कॉपी में लिखेंगे। धन्यवाद।